नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम badam katli बनाएंगे। badam katli को किसी भी त्योहार पर या कभी भी बना करके खाया जा सकता है। इसे घर में आसानी से बना सकते हैं। तो आइए badam katli बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने 1 cup बादाम लिए हैं। आजकल बादाम बाजार में दो तरीके के मिलते हैं। एक तो ये थोड़े भारी होते हैं वजन में और दूसरे वेट में हल्के होते हैं और उनमें बादाम रोगन की मात्रा भी थोड़ी कम होती है और थोड़े से इनकी अपेक्षा वो सस्ते भी होते हैं। badam katli के लिए कोई भी बादाम लिए जा सकते हैं, दोनों से badam katli अच्छी बनती है। 1 cup पाउडर चीनी है, 2 tbsp देसी घी है, आधा कप दूध और 10-12 धागे केसर के। badam katli बनाने के लिए सबसे पहले हम बादाम को, अ, पानी में भिगोकर छीलकर तैयार करेंगे। बर्तन में हम, अ, लगभग 2 cup पानी डाल देंगे, इतना पानी कि जिसमें बादाम आसानी से डूब सकें। गैस ऑन कर देते हैं और पानी में उबाल आने देते हैं। पानी में उबाल आ रहा है और उबलते पानी में हम ये बादाम डाल देंगे। गैस बंद कर देते हैं और बादाम को 5 मिनट तक ढक करके हम इसमें रख देंगे। और इधर हम केसर को दूध में डाल करके रख देते हैं ताकि केसर अपना कलर छोड़ देगी। 5 मिनट हो गए हैं और ये हमारे बादाम, अ, फूल गए हैं इतने कि हम इन्हें अच्छे तरीके से छील पाएंगे। अब हम इन बादाम को निकाल कर ठंडे पानी में डालेंगे। अब हम बादाम को छील लेंगे। तो छीलने के लिए अब ये बड़ी आसानी से छिल जाएंगे। देखिए, जरा सा हमने हाथ से दबाया और बादाम का छिलका एकदम अलग हो गया। बादाम उठाया और अंगूठे से थोड़ा सा दबा करके निकाल दिया। ये देखिए, थोड़ा दबाया और ये बिल्कुल छिलका आसानी से अलग हो जाता है। तो ये सारे बादाम हम छील करके तैयार कर लेंगे। ये सारे बादाम हमने छील कर तैयार कर लिए और हमने एक प्याले में थोड़ा सा गर्म पानी ले लिया है और अब ये बादाम हम फिर से गर्म पानी में डाल देते हैं और एक डेढ़ घंटे के लिए हम इसे ढक कर के रख देंगे। बादाम हमारे अच्छे तरीके से फूल जाएंगे। फिर हम इसे पीसेंगे और badam katli बनाएंगे। तो हम इसे ढक कर के रख देते हैं।
एक घंटा हो गया है और ये फूल गए हैं। अब हम इन्हें पीस लेते हैं। तो पानी में से बादाम निकाल करके हम जार में डाल लेंगे। ये केसर वाला दूध भी हमारा तैयार हो गया है, इसे हम बादाम में डाल देते हैं और थोड़ा सा दूध डाल देते हैं और बादाम को एकदम बारीक पीसेंगे और जितना हमें दूध चाहिएगा हम और डाल लेंगे इसमें। ये हमने एकदम बारीक बादाम का पेस्ट पीस कर तैयार कर लिया है। badam katli बनाने के लिए हमने नॉन स्टिक पैन लिया है, इसे गरम कर लिया है और अब हम इसमें दो चम्मच घी डाल देते हैं। घी को मेल्ट कर लेते हैं और ये जो पेस्ट हमने पीस कर तैयार किया है इसे भी डाल देंगे पैन में। ये पेस्ट बनाने के लिए हमने आधा कप दूध यूज किया था, हमें लग रहा था थोड़ा सूखा है तो दो टेबलस्पून हमने पानी डाल दिया। पानी की जगह दूध भी ले सकते हैं। और ये जो हमने पाउडर चीनी ली है उसे भी डाल देंगे और लगातार चलाते हुए मीडियम गैस पर इसे जमने वाली कंसिस्टेंसी तक पकाएंगे। देखिए अभी ये हमें एकदम पतला होते दिखाई दे रहा है। अब हम इसे पकाते पकाते गाढ़ा करेंगे। चलाने का ध्यान रखेंगे, लगातार चलाना है और हमारी कलछी कढ़ाई के तले तक जानी चाहिए ताकि मिश्रण तले में लगे ना। ये मिश्रण हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है और अगर हम इसे चेक करना चाहेंगे तो इस तरीके से थोड़ा सा मिश्रण लेके एक प्लेट में रख लें और इस मिश्रण को हम थोड़ा सा उंगली पर चिपका के देखें। देखिए जमने वाली कंसिस्टेंसी हो गई है। ऐसे चिपकाएं तो भी लग रहा है हमें कि ये एकदम जम जाएगा। तो हमारा मिश्रण बनके तैयार हो गया है। मिश्रण को हमने कढ़ाई से निकाल लिया है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। ये मिश्रण हमारा थोड़ा ठंडा हो गया है। हाथ पर हम थोड़ा घी लगा लेंगे और इसको अब हम इकट्ठा करते हैं, क्योंकि जब तक ये ठंडा नहीं होगा तब तक ये जमेगा नहीं। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा जमता जाएगा। मिश्रण ठंडा हो गया है और बटर पेपर हम लेंगे एक, उसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा के उसे चिकना कर लेंगे। और ये जो हमारा मिश्रण है वो हम उठा लेते हैं और इसे एक लोई की तरह से गोल कर लेते हैं। इसके ऊपर रख लेंगे। ये हम इसे थोड़ा चौकोर कर लेते हैं और बेलन पर भी थोड़ा घी लगा लेंगे।
बेलन से हम इसे पतला बेल लेंगे। इसे हम आ, करीब एक तिहाई सेंटीमीटर मोटा रहने देंगे। ये हमने badam katli के लिए सीट बेल कर तैयार कर ली है और अब हम इसे जमने देते हैं, फिर हम इसे काट लेंगे। ये हमारी badam katli जम करके तैयार हो गई है और अब हम इसे काट लेते हैं। तो काटने के लिए हम एक स्केल ले लें और पिज़्ज़ा कटर ले लें, बहुत आसानी से बर्फ़ी कट जाती है। दूसरे साइड से भी हम इस तरीके से स्केल रख करके और कट लगा देंगे। और पिज़्ज़ा कटर अगर नहीं है तो चाकू से भी बर्फ़ी को इसी तरीके से काट सकते हैं। ये कतली को हमने काट करके तैयार कर लिया और अब हम इसे निकाल लेंगे। badam katli बन करके तैयार है। बहुत ही अच्छी badam katli बनी है और आपने देखा इसे बनाना बहुत आसान है। लेकिन कभी-कभी badam katli थोड़ी सॉफ्ट हो सकती है। हमने ज़रा सा अगर कम पकाया और जमा दिया तो हमें काटने में दिक्कत आती है, badam katli चिपकती है, यानी कि वो थोड़ी सी सॉफ्ट रह गई है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी ऐसा हो जाए तो उसको आप फिर से निकालिए पेपर से और गैस पर दोबारा से रख दीजिए। बिल्कुल हल्की गैस जलाइए और लगातार चलाते हुए थोड़ा सा और उसे गाढ़ा होने तक पका लीजिए और फिर से जमा दीजिए बेल करके। badam katli एकदम अच्छी बन करके तैयार हो जाएगी। badam katli की सेल्फ लाइफ काफ़ी है, इसे आप फ्रिज में रख करके एक महीने से भी ज़्यादा खा सकते हैं। आप badam katli बनाइए, खाइए और अपने अनुभव NishaMadhulika डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।